हाई गाईज वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल इन तोड़ेज वीडियो वी आर गॉइंग तो डिसकूस अबाउट मैटलो प्रोटीन्स सबसे पहले अपन देखिए कि मैटलो जो प्रोटीन्स होती हैं वो किसके लिए responsible होती है तो जो मैटलो प्रोटीन्स होती है वो responsible होती है for lub electron transfer के लिए in biological system ठीक है तो वहाँ पे सिर्फ ही क्या करेंगे metal of proteins electron transfer के अंदर अपने काम आएंगे कैसे classified होती है वो देखी सबसे पहले देखेंगे कि ये तीन तरीके से अपने इसको classified करेंगे ठीक है पहली है low spin होंगी means उनके अंदर जो भी metal है वो कैसा होगा low spin in nature और दूसरी चीज वो कैसे होगा octahedral in nature ठीक है second क्या है high spin होंगी high spin और वो कैसे होगा tetrahedral ठीक है थार्ड है high spin और वो है pseudo tetrahedral ठीक है अब इसके अंदर examples कौन से है कौन से इसके अंदर metal of proteins आएंगी low spin octahedral के अंदर वो है cytokromes ठीक है इसके अंदर कौन से आएंगे जो high spin हो टेट्रहेडल होंगे वो होंगे rubri doxin and feridoxin rubri doxin and feridoxin ठीक है और इसमें कौन से proteins आएंगे इसमें आएंगे copper blue proteins और जो copper blue proteins के जो टाइप से वो है copper के first type होगा एक second और एक third ठीक है copper first type second और third ठीक है अब इसके अंदर क्या देखें कि साइटोक्रॉम्स के अंदर कौन सी मेटल होती है वो कौन सी oxidation state के अंदर रहेगी ठीक है इसके अलाव कितने हीम proteins से binded रहती है कितने उसके अंदर electron transfer होंगे ठीक है वो देखते आगे जो अपना पहला topic हो गया वो क्या हो गया एलेक्ट्रोन transfer का काम करेंगे तो इनके अंदर जो क्या होता है एक हीम होता है means one हीम जो protein होता है वो एक electron transfer में काम आता है तो इसमें कितने हीम है 4 हीम है इसलिए कितने electron transfer होंगे यहां पर फोर इलेक्ट्रोन transfer ठीक है इसके अलाव है इसके अंदर metal कौन सा होता और कौन से oxidation state के अंदर present होता है तो इसके अंदर iron मेंटर होता है cytokromes के अंदर और वह plus 2 और plus 3 डॉक्सिदेशन state के अंदर present होता है means उसके अंदर दो active sites होती है चीक है दो active site होगे plus 2 and plus 3 और जो यह iron होता है plus 2 में हो या plus 3 के अंदर हो यह होता है hexa coordinated hexa coordinated अब यह hexa coordinated इसके अंदर क्या क्या होगा वह देखते है इसके अंदर 4 तो हीम होंगे ठीक है 4 हीम protein यह क्या कह सकते है चार इसके अंदर पाइरोल वले होंगी पाइरोल रिंग ठीक है second इसके अंदर 1 histidine होगी और एक इसके अंदर होगा सिस्टीन ठीक है कितने हो गए चार पांच और एक्छा है तो यह कितने coordinated है hexa coordinated ठीक है ठीक है जो साइटोक्रोम होगे कितने टाइप का होता है मिन्स साइटोक्रोम ए होता है ठीक है साइटोक्रोम भी होगा और एक होगा साइटोक्रोम सी और एक होता है साइटोक्रोम 450 और जो 450 होता है इसके अंदर कोई भी histidine unit नहीं होती है histidine unit is subset means इसके अंदर एधी histidine unit नहीं है तो सिरफ कौन सी unit होगी system जबकि इन तीन के अंदर क्या होगी histidine और system दोनों units present होती है ठीक है अब जो साइटोक्रोम A है B है और C है ठीक है इनमें जो electron transfer का order होता है वो क्या होगा वो देखे electron transfer order ठीक है तो देखे जो electron transfer का order होता हो साइटोक्रोम B उसके बाद में होगा साइटोक्रोम C और उसके बाद में होगा साइटोक्रोम A ठीक है ऐसे इनका electron transfer का order होता है कि साइटोक्रोम B से C में आएंगी elektron, फिर electron C से किस में आएंगे A में वो बाद में किस के साथ में बाइंड होगा oxygen के साथ में बाइंड होगा और इसको क्या करदेगा reduce करदेगा क्योंक़ electron transfer करेगा तो electron लेगा तो क्या होगा, reduce हो जाएगा, ठीक है, तो जो ability होती है, bind होने की oxygen के साथ में, किसमें होती है, cytokrome A में, तो ये ability रखता है, ability to bind with oxygen and reduced it, ठीक है, तो किसमें होती है, वो, cytokrome A के अंदर, तो ये question बहुत बहुत बाहर आया हो है, कि electron transfer का order क्या होगा, या इसके अंदर जो भी oxygen को reduce करने के ability कौन से cytokrome के अंदर present होती है, और third question क्या आता है, कि इनके अंदर जो metal होता है, वो कौन सा होता है, iron को पर जो भी है, कौन सा metal होता है, अपने क्या पढ़ा है, iron होता है, ठीक है, cytokroms के अंदर, तो जो तीन होते हैं, cytokrom A, B और C, उनके अंदर तो सारी units present होते है, cytokroms present होता है, cystin present होता है, इसके लावा चार pyrrole ring present होती है, बट इसके अंदर क्या होता है, cytokrom 450 के अंदर, इसके अंदर, P450 लिखेंगे, इसको अपन, cytokrom P450, तो इसके अंदर क्या होगा, कि जो histidine unit है, वो क्या होगी, absent होगी, यह अपने लिख लिए है, histidine unit is absent, ठीक है, इसका मतलब इसकी जो structure है, वो लगबग ऐसी होगी, iron इसके अंदर, plus 3 stays के अंदर होगा, यह 4 क्या होगी, इसके अंदर, कौन सी वले होगी, pyrrole ring होगी, मैंने पूरा ड्रो नहीं किया, आपको pyrrole ring पूरी ड्रो करनी है, ठीक है, उसके बाद में, इसके साथ में, एक, OH2 प्लस, जोड़ा रहेगा, और एक तरफ रहेगा, cysteine, जिसको अपन SCYS दे लिखते है, ठीक है, तो इसके अंदर, histidine unit absent होगी, यह काम क्या करता है, इसका function क्या है, यह important है, ठीक है, तो यह क्या करेगा, oxidation of alkane into alcohol, ठीक है, तो इसके एक reaction देख लेते हैं, तो देखिए, यह क्या करता है, कि एलकेन हुतर से मान लीजी, अपने कोई एलकेन लिए, और यहां पर क्या ले लिए, साइटोक्रोम P450 ले लिए, अब यह क्या करेगा, इस एलकेन को किसमें चेंज कर देगा, एलकोहल के अंदर, तो आर ओच, ठीक है, तो यह अपना बन जाएगा, एलकोहल, तो इसका function क् oxidation of alkane into alcohol, ठीक है, अब इसके अंदर P450 क्या है, यह इसकी wavelength है, इसके ओपर इसकी peak आती है, जो साइटोक्रोम P450 की जो पीक आती है, वो क्या है, उसकी 450 क्या है, wavelength, ओके, नेक्स्ट है, वो अपना high-spin tetrahedal, high-spin tetrahedal के अंदर को आता है, rubri-doction and feridoction, यह दोनों होती के है, iron sulfur proteins होती है, और यह जो high-spin tetrahedal के है, iron sulfur protein है, और यह two important होती है, iron sulfur proteins, जिनके दो टाइप होते हैं, वो अपने देखे हैं, कि अभी rubri-doction and feridoction, ठीक है, अब rubri-doction की भी नेक्स फोर्म होती है, एक होती ही oxidized form, oxidized form और second होती है, वो होती है, reduced form, ऐसे इरं के प्लास ट्रीर्स तोक्सिडाशन स्टेट हैं आप इनके अंदर और कंसे स्टेट के अंदर रहेा हैज और कैसा रहेगा और कैसा रहेगा थीड हैटन रहेगा। और यहां पैंपे बी быстрi spin रहेगी इसकी high spin ठीक है और यहां पे भी क्या रहेगा high spin ठीक है इसके बाद में इसका जो configuration होगा d5 या जो भी बसता है वो होगा तो इसके नदे d oxidation state plus 3 है तो d5 configuration रह जाएगा और d oxidation plus 2 है तो d6 configuration रह जाएगा तो इसका d6 हो गया और तो इसका d5 हो गया ठीक है और जैसे d5 होगा तो यह क्या होगा paramagnetic होगा paramagnetic क्यों क्यों हुआ है क्यों है high spin है दोनों के दोनों हाइट रहेगा जो पेरा magnetic in nature रहे है ठीक है तो देखे इसके structure देख लेते हैं रूब ईद과ी की तो जो सबसे जो बीच में होगा वो आईरन होगा उसके बाद में इसके अंदर चार सिस्टीन ओनिट होँगी तो वो कैसे इंच वो ऑर्रेंज्ड होंगी टेट्रा हेडल मेनर के अंदर तो देख्के स्टेक्चर इसकी आईरन 16 units हैं क्यों मैंन है टरहीडर मैंन है ठीक है छोela 23 io आसा में एक क्या आपस में दिया है तो एक क्या सिरे आपने को मिलेगे यह तो अपना क्या हो गया रूप् रिडी अक्शिन हो गया इसके दो फोर्म पड़ी एपने roads फोर्स फोर्म और फोर्म और रोडिस्ट फोर्म के अंदर आइरन प्लस तो अक्सिडेशन स्टेट के अंदर ठीक है नेक्स्ट अपना फैरेडॉक्षीन फैरेडॉक्षीन यह थी टाइप का होता है फर्स्ट है वह afe 2s2 second होगा afe4s4 और third होगा afe3s4 ठीक है तो इसके अंदर जो afe2s2 है वो one electron transfer में काम आएगा यह two electron transfer में और यह भी one electron transfer में काम आएगा तो इनके अंदर जो सबसे पहला है वो है afe2s2 ठीक है तो यहाँ पर देखें metal item कितने हैं दो हैं दो iron है इसके अंदर ठीक है और इसकी structure कैसी होगी वो होगी distorted tetahedron और यह भी क्या होगा one electron transfer करेगा one electron transfer में काम आएगा आपने को तो देखो इसको कैसे लिखते हैं जैसे iron fe2 है तो fe s2 लिख देंगे और iron अलग-अलग लिखेंगे क्योंकि इनको अपने को oxidation state शो करनी है ऐसे यहां पर भी ऐसे लिख लेंगे तो कि यहां पर भी अपने को इनको oxidation state यह करनी है शो करनी है तो इसके अंदर जो iron है दोनों के दोनों वो plus 3 plus 3 state के अंदर होंगे और जब कि इसके अंदर गियो reduced form है इसलिए इसके अंदर क्या होंगे एक plus 3 state के अंदर और एक plus 2 state के अंदर और यह जो form है वो अपनी कौन सी form है oxidized form यह जी plus 3 plus 3 state के अंदर है तो कौन सी form हो जाएगी oxidized form और यह कौन सी हो जाएगी reduced form ठीक है और इसके बाद में यह high spin तो ही अपनी को पता है tetrahidal है और यह कौन सा tetrahidal है इसमें distorted tetrahidal ठीक है इसके अलावा इसके बाद में क्या देखना है paramagnetism देखना है इसका तो यह जो होगा वो paramagnetic होगा ठीक है इसके अलावे यह है वह antiferromagnetic क्यों क्यों कि इसके इंदर जो क्या है इसके भी दी 5 electronic configuration रहेगा इसका इसके जब्धाइस में 일이 कपलिंग होगी जैसे कपलिंग होगी तो जो इलेक्ट्रोनिक विन्या से वो क्या हो जाएगा पेर हो जाएगा उसके अंदर इलेक्ट्रोन पेर हो जाएगी तो पेर होते ही क्या हो जाएगा वो antiferomagnetic जब कि इसके अंदर ऐसा नहीं होगा इसके अंदर देखो d5 है और यह d6 है इसके अंदर एक unpaired electron अपने को मिलेगा ही मिलेगा इसलिए यह कैसा होगा paramagnetic अब इसकी structure देख लेते हैं तो इसकी structure देखिए वो होगा iron यह सामने की तरफ bone से इसको Vase से शो कर दिया ठीक है यहां पे भी क्या है iron और यहां पे systene units यहां पे भीStene units और यहां पर भी systeen unit और यह भी कहां से जुड़ा हो है से ठीक है इसके अलभा यहां पे des那我們 और सल upside कि यह पीछे की तरह प्यांद तो यह भी क्या होगा अपना ड़श दय didn't तो यह इसकी structure हो जाएगी FE2S2 जो फेरोडॉक्षीन है उसकी, okay?